के अंदर हम कक्षा बारह भूगोल विषय का most important topic विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि, इनकी परिभाषाएँ देखेंगे। इनकी परिभाषा से हमेशा से बोर्ड के अंदर एक प्रश्न तो आपको देखने को मिलता ही है। आप हर साल का पेपर उठा लीजिए, आपको ज़्यादातर में इस टॉपिक से हमेशा आपको प्रश्न मिलेगा। इनकी परिभाषा पूछ लेता है, कभी वितरण की परिभाषा पूछ लेता है, कभी घनत्व की, कभी वृद्धि की, जनसंख्या वृद्धि की परिभाषा दीजिए या फिर इससे आश्रय स्पष्ट कीजिए। इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है। और बच्चे बहुत सारे वितरण और घनत्व में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसकी कंफ्यूजन भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर दूर कर दूंगा वितरण और घनत्व की। अब आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे वितरण और घनत्व में। और इनकी परिभाषाएं आपको ज़्यादा रटनी नहीं पड़ेगी, बस आप इस वीडियो को एक दो बार ध्यान से देख लीजिए, आपको ये परिभाषाएं पक्की याद हो जाएगी और आप आराम से बोर्ड की परीक्षा में लिख के आ पाएंगे, ठीक है ना। तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है, ये most important वीडियो है और बहुत ही छोटी वीडियो है, तो आप इसे देख सकते हैं। विश्व में जनसंख्या वितरण के प्रारूप, आप देखिए अब जनसंख्या वितरण किसे कहते हैं, आप क्या लिखेंगे। जनसंख्या वितरण शब्द का अर्थ होता है भूपृष्ठ पर लोग किस प्रकार वितरित हैं, इस बात से लगाया जाता है। मोटे तौर पर विश्व की, इसको छोड़िए आप सबसे पहली लाइन आप समझिए कि जो वितरण है, जनसंख्या वितरण की जो बात की जा रही है हमारे, तो जनसंख्या वितरण का सिंपल सा अर्थ है कि जैसे धरती पे जो लोग फैले हुए हैं, जैसे ये एरिया है पूरा धरती है समझिए आप, इधर लोग फैले हैं, इधर लोग फैले हैं, इधर भी लोग फैले हैं, इधर भी लोग फैले हैं, इधर भी लोग फैले हैं, तो इधर सब जगह लोग फैले हैं ना, इसी को कहते हैं जनसंख्या वितरण। यानी लोगों के फैलाव को ही वितरण कहा जाता है। भूपृष्ठ पर जो लोग फैले हैं उसी को वितरण कहा जाता है। इसमें देखिए आप, ये जनसंख्या वितरण शब्द का अर्थ है भूपृष्ठ पर लोग किस प्रकार वितरित हैं, यानी किस प्रकार फैले हैं, इसी बात से लगाया जाता है या फिर इसे ही जनसंख्या वितरण कहते हैं। तो लोगों के फैलाव को ही जनसंख्या वितरण कहते हैं। तो इधर तो आपको कोई दिक्कत ही होनी नहीं चाहिए कि जैसे पृथ्वी है तो इस पृथ्वी पे समझिए आप कि इधर ज़्यादा लोग रह रहे हैं, इधर इधर रह रहे हैं, इधर रह रहे हैं, इधर कम है, तो ये सब क्या कहलाता है, जनसंख्या वितरण कहलाता है, ठीक है ना। लोगों के फैलाव को वितरण कहते हैं भूपृष्ठ पर। मोटे तौर पर विश्व की जनसंख्या का नब्बे प्रतिशत उसके दस प्रतिशत स्थल भाग में निवास करता है। मतलब कि जैसे ये जैसे ये पृथ्वी है, इसका समझ लीजिए ये दस प्रतिशत भाग है, ठीक है ना, ये दस प्रतिशत भाग है, तो इस दस प्रतिशत भाग पर, केवल इस दस प्रतिशत भाग पर नब्बे प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। कितने? नब्बे प्रतिशत जनसंख्या विश्व की केवल दस प्रतिशत स्थल भाग पर निवास करती है। तो ये आपको बताया जा रहा है। विश्व के दस सर्वाधिक आबाद देशों में विश्व की लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। इस दस देशों में से छः तो एशिया में ही अवस्थित हैं।
अब आप देखिए कि जो विश्व के दस कंट्रीज़ हैं, यानी दस जो देश है विश्व के, तो दस कंट्रीज़ के अंदर साठ प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। पहला फैक्ट मैंने क्या बताया आपको कि नब्बे प्रतिशत जो जनसंख्या है वो केवल दस प्रतिशत स्थलीय भाग पर विश्व पर निवास करती है। और अब इसमें बता रहा है कि दस जो कंट्री है वो साठ प्रतिशत जो जनसंख्या है वो दस कंट्रियों में ही निवास करती है, ठीक है ना। और इसमें से भी दस जो कंट्री है उसमें से छः जो कंट्री है, छः कंट्री जो है वो आपकी आ जाती है एशिया महाद्वीप में। छः कंट्री किसमें आती है? एशिया महाद्वीप में, जिसमें हमारा भारत भी आता है। अब आप ये छोटा सा आंकड़ा याद रख लीजिए कि जो चीन है वो विश्व का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, द्वितीय नंबर पे भारत आता है और तृतीय नंबर पे संयुक्त राज्य अमेरिका आता है। फिर आपका Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, रूस, मैक्सिको ये सब आते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे चीन है, द्वितीय पे भारत है। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है, वितरण आपको समझ में आ गया है। वितरण में कुछ नहीं था, नॉर्मल सी चीज़ें थी। सबसे पहले वितरण के बारे में हमने पढ़ा कि वितरण क्या कहते हैं कि भूमि पर लोगों के फैलाव को ही वितरण कहा जाता है, ठीक है ना। फिर हमने दूसरा फैक्ट पढ़ा कि जो नब्बे प्रतिशत जनसंख्या होती है वो केवल दस प्रतिशत भाग पर ही स्थलीय भाग पर निवास करती है विश्व की। और फिर तीसरा फैक्ट हमने पढ़ा कि दस जो कंट्री है, दस जो देश है, उस पर साठ प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है और ये दस कंट्रीज में से छः कंट्री तो केवल हमारे एशिया महाद्वीप में स्थित है, जिसमें से Bharat first number, Bharat second number पे है, जो हमारा इंडिया है वो सेकंड नंबर पे आता है और जो चीन है वो फर्स्ट नंबर पे आता है, ठीक है ना। अब आप देखिए घनत्व, जनसंख्या घनत्व, लोगों की संख्या और भूमि के आकार के बीच के अनुपात को समझना आवश्यक है। यही अनुपात जनसंख्या का घनत्व कहलाता है। क्या कह रहा है? लोगों की संख्या और भूमि के आकार के बीच का अनुपात, इन दोनों के अनुपात को क्या कहते हैं? जनसंख्या घनत्व। आगे देखिए, सामान्यतः प्रति वर्ग किलोमीटर रहने वाले व्यक्तियों के रूप में मापा जाता है। देखिए आप इसको भी आप बहुत इजीली समझ सकते हैं और आपका वितरण और घनत्व में भी जो आपकी कन्फ्यूज़न होती है वो भी दूर हो जाएगी। तो मैंने सबसे पहले देखिए, ये समझे पृथ्वी है, ये यहाँ पे ये समझ लीजिए ऐसे ऐसे लोग, ये सब लोग रह रहे हैं। तो ये तो हो गया वितरण, जनसंख्या का फैलाव तो हो गया वितरण, जिसमें कोई निश्चित नहीं है, ठीक है ना, कोई निश्चित मतलब भूमि नहीं है। अब इसमें देखिए आप कि जैसे समझिए ये एक भूमि है, इस भूमि के अंदर हमने देखा कि जनसंख्या घनत्व देखना है, तो इसमें हमारे को घनत्व देखना है तो अब सबसे पहले तो हमें इसका क्षेत्रफल देखना पड़ेगा कि इसका क्षेत्रफल क्या है। तो क्षेत्रफल हमें देखना पड़ेगा कि इस जो एरिया है इसका क्षेत्रफल क्या है और फिर उस इस क्षेत्र में कितनी जनसंख्या निवास कर रही है वो जनसंख्या भी हमें देखनी पड़ेगी। तो अब जब हम ये निकाल लेंगे तो हमारे को फिर देखना है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में, किसमें, कि प्रति वर्ग किलोमीटर में।
यानी एक वर्ग किलोमीटर में या फिर प्रति वर्ग किलोमीटर में कितनी जनसंख्या निवास कर रही है, मतलब इस छोटे से एरिया में कितनी जनसंख्या निवास कर रही है, ऐसे जो बराबर बराबर भागों में बांट देते हैं। तो प्रति वर्ग किलोमीटर के अंदर कितनी जनसंख्या निवास कर रही है वही घनत्व कहलाता है। अब आप देखिए वितरण क्या था, जनसंख्या का फैलाव। इसमें कोई ऐसा नहीं था कि प्रति वर्ग किलोमीटर के अंदर कितनी जनसंख्या है, और दूसरा है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में कितनी जनसंख्या है। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि एक बच्चा है, उसके पास दस रुपये हैं, ठीक है ना। अब वो दस रुपये उसको पाँच जनों में बांटने हैं, कितने, पाँच जनों में बांटने हैं। तो ये दस जो रुपये हैं उसके पास, ये तो हो गया वितरण, ठीक है ना। दस रुपये क्या हो गया, वितरण, यानी इसको समझ लीजिए जनसंख्या है, तो ये क्या हो गया, वितरण। और अगर उसको मतलब पाँच लोगों में बांटना है, ठीक है, प्रति लोगों में हर सब में बांटना है और पाँच लोग हैं, तो इसका पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो मतलब दो दो सब में बांट देगा वो रुपए, तो पाँचों में बढ़ जाएंगे। तो दो जो आया ना, ये घनत्व है। समझ गए आप? अगर आप वापस देखिए नहीं समझे तो जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या और क्षेत्रफल का बटेवा या फिर इनका अनुपात को ही जनसंख्या घनत्व कहते हैं। ये इसका सूत्र है जनसंख्या घनत्व का, तो ये आप याद रख सकते हैं, जनसंख्या घनत्व बराबर जनसंख्या बटा क्षेत्रफल। या ये सूत्र आपको याद रह जाएगा तो सबसे पहले आप सूत्र लिख के फिर भी परिभाषा दे सकते हैं, फिर परिभाषा लिख के सूत्र भी आप बता सकते हैं। तो जनसंख्या और क्षेत्रफल के अनुपात को ही जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। ये एक परिभाषा होगी। अगर आप दूसरी तरीके से देना चाहते हैं तो ऐसे भी दे सकते हैं, प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाली जनसंख्या को ही जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो ये भी आप परिभाषा दे सकते हैं, ठीक है ना। अब आप देखिए कि आप याद कैसे रखेंगे जनसंख्या और बटे हुआ क्षेत्रफल। वैसे तो आसान है, पर अगर आपको याद नहीं रहता है कि पहले क्या आएगा, जनसंख्या आएगा या क्षेत्रफल, तो आप दे सकते हैं कि जनसंख्या का घनत्व किसका निकालना है, जनसंख्या का। तो सबसे पहले क्या दे रखा है, जनसंख्या, तो सबसे ऊपर आ जाएगा जनसंख्या, फिर इसका घनत्व निकालना है तो इसका नीचे क्षेत्रफल आ जाएगा। तो जनसंख्या और क्षेत्रफल। उदाहरण देखिए आप, ये प्रश्न भी कभी-कभी पूछ लेता है बोर्ड के अंदर, और बोर्ड में आए भी हैं ऐसे प्रश्न कि उदाहरण के लिए क प्रदेश है, कुछ भी आप मान लीजिए, ए मान लीजिए, बी मान लीजिए, सी मान लीजिए, कुछ भी आप प्रदेश का नाम मान लीजिए, उसका क्षेत्रफल क्या बता रखा है आपको, सौ वर्ग किलोमीटर। क्या बता रखा है, सौ वर्ग किलोमीटर। तो सौ किमी स्क्वायर बता रखा है आपका, उसका क्षेत्रफल है। और वहाँ की जनसंख्या है एक लाख पचास हज़ार। कितनी है, एक लाख पचास हज़ार। अब इसका जनसंख्या घनत्व आपको निकालने के लिए कहा है, तो आपको पता है कि जनसंख्या घनत्व का सूत्र क्या होता है कि जनसंख्या बटा क्षेत्रफल। यहाँ पे हमने बताया था जनसंख्या बटा क्षेत्रफल। तो आपको देखिए घनत्व मतलब सबसे पहले तो जनसंख्या लिखनी है, तो एक लाख पचास हज़ार तो क्या होगी, जनसंख्या होगी आपकी। और अब आपको लिखना है नीचे क्षेत्रफल, नीचे क्षेत्रफल क्या हो गया, सौ। अब आपको जीरो से जीरो आपने काट दिया और यहाँ पे आपके बच गया पंद्रह सौ, एक हज़ार पाँच सौ व्यक्ति। तो एक हज़ार पाँच सौ व्यक्ति बच गए आपके, तो वो प्रति वर्ग किलोमीटर में आ जाएगा, ठीक है ना, किमी का स्क्वायर आ जाएगा।
प्रति वर्ग किलोमीटर। तो 1500 प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। और तो मतलब सौ में सौ का भाग इसमें दे दोगे आप तो प्रति वर्ग किलोमीटर में 1500 व्यक्ति निवास करेंगे। अब आप इसको वापस समझना चाहें तो वापस आप देखें, वितरण सिंपल सा है, जनसंख्या के फैलाव को वितरण कहते हैं कि जनसंख्या जैसे फैली हुई है उसी को वितरण कहते हैं। और घनत्व किसे कहते हैं? प्रति वर्ग किलोमीटर में। जैसे आप देखिए, समझिए ये पृथ्वी है, इसके समझ लीजिए चार भाग हैं। कितने भाग हैं? चार भाग है। अब इस पूरे का मैंने क्षेत्रफल बोल दिया आपको दस है, इसका क्षेत्रफल कितना है? दस है। या फिर आप ये मान लीजिए क्षेत्रफल छोड़िए, आप आप इसमें ये मान लीजिए कि ये चार घर हैं। कितने घर हैं? चार घर हैं। चार घर हैं और लोग इधर टोटल लोग रहते हैं आठ। टोटल लोग कितने रहते हैं? आठ। तो प्रत्येक घर में कितने लोग जाएंगे? तो आप सबको पता है प्रत्येक घर में कितने लोग जाएंगे, तो दो दो लोग जाएंगे तो कितने हो जाएंगे? आठ हो जाएंगे। तो आठ, दो इस घर में चले गए, दो इस घर में चले गए, दो घर में, तो दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो गया। तो ऐसे दो व्यक्ति प्रति घर हो गया, दो व्यक्ति प्रति घर हो गया कि नहीं हो गया? तो ऐसे ही है कि जनसंख्या घनत्व में इसको क्षेत्रफल बोल दिया हमने, ये जो है क्षेत्रफल हो गया और जो जनसंख्या वो जनसंख्या ही है। तो ये क्या हो गया? प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर हो जाएगा, एक हज़ार पाँच सौ व्यक्ति वर्ग किलोमीटर, ठीक है ना। अब आप देखिए जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि अथवा जनसंख्या परिवर्तन का अभिप्राय किसी क्षेत्र में समय की किसी निश्चित अवधि के दौरान बसे हुए लोगों की संख्या में परिवर्तन से है। आप समझिए कि एक जो जनसंख्या वृद्धि है वो तो सबसे पहले जनसंख्या परिवर्तन से, उसका मतलब जनसंख्या वृद्धि का मतलब होता है परिवर्तन, ठीक है ना। और वो भी क्या है, एक निश्चित समय में होनी चाहिए, एक निश्चित समय के अवधि के अंदर होनी चाहिए। तो एक निश्चित समय की अवधि के अंदर जो जनसंख्या में परिवर्तन हो रहा है उसे ही जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। अब ये परिवर्तन जो है धनात्मक भी हो सकता है और ऋणात्मक भी हो सकता है, मतलब संख्या जनसंख्या बढ़ भी सकती है और जनसंख्या घट भी सकती है, दोनों को ही हम जनसंख्या वृद्धि में रखेंगे, ठीक है ना। और इसे निरपेक्ष संख्या अथवा प्रतिशत के रूप में भी अभिव्यक्त किया जाता है। निरपेक्ष संख्या का मतलब क्या हो गया कि एग्जैक्ट नंबर में, ठीक है ना, एग्जैक्ट नंबर में भी रखा जाता है या फिर प्रतिशत के रूप में भी कि इतने प्रतिशत जनसंख्या बढ़ी, इतने प्रतिशत घटी, तो इसमें भी इसका अनुमान रखा जाता है। तो मैं आपको सारे टॉपिक वापस रिवाइज करा देता हूँ। देखिए वितरण में क्या क्या हमने पढ़ा, तो वितरण में सबसे पहले कि जनसंख्या के फैलाव को ही क्या कहते हैं, वितरण कहते हैं। इसमें हमने दूसरा आंकड़ा पढ़ा था कि 90% जो जनसंख्या रहती है वो 10% स्थलीय भाग पे रहती है विश्व की। और दूसरा आंकड़ा हमने पढ़ा कि जो 10 कंट्री है, विश्व की जो 10 कंट्री है उसमें 60% जनसंख्या निवास करती है, और जो 10 कंट्री है उसमें से 6 कंट्री तो केवल एशिया महाद्वीप में निवास करती है, जिसमें से प्रथम नंबर पे कौन सी है, चीन है, द्वितीय पे कौन सी हमारा भारत है। ये हमने वितरण के अंदर फैक्ट पढ़े थे। घनत्व हमने हमने क्या पढ़ा घनत्व के अंदर कि घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर के अंदर, किसमें, प्रति वर्ग किलोमीटर के अंदर, प्रति वर्ग किलोमीटर वर्ग के अंदर, प्रति वर्ग किलोमीटर के अंदर जितनी जनसंख्या निवास करती है उसी को घनत्व कहा जाता है, ठीक है ना। यानी क्या कहा जाता है, जनसंख्या और क्षेत्रफल के अनुपात को ही घनत्व कहा जाता है। तो अब इसका सूत्र भी हमने पढ़ा, सूत्र क्या था कि घनत्व का सूत्र क्या था, आपको सबको पता है। घनत्व का सूत्र था जनसंख्या बटा क्षेत्रफल, जनसंख्या बटा क्षेत्रफल, ये जनसंख्या घनत्व का सूत्र था। बस इतनी सी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो वितरण और घनत्व में भी आपको अंतर समझ में आ गया होगा कि वितरण में तो पूरी बात करी जा रही कि पूरे जो जनसंख्या का फैलाव है वही, और घनत्व में क्या बात करी जा रही है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने लोग निवास करते हैं उसके बारे में बात करी जा रही है। तो इन दोनों को जो प्रभावित करते हैं दोनों ही कारक भी सेम होंगे, क्योंकि जहाँ वितरण ज़्यादा होगा यानी ज़्यादा जहाँ जनसंख्या ज़्यादा फैली हुई वहीं तो उधर का घनत्व भी ज़्यादा होगा कि प्रति वर्ग किलोमीटर का निकालेंगे तो वहाँ पे ही तो सबसे ज़्यादा निकलेगा, है ना। यही तो बात है। तो बस बहुत आसान चीज़ है ये कि जैसे आप देखिए कि ये समझ लीजिए कि ये देखिए आप दो घर हैं, ये क्या है, दो घर हैं। अब इनमें से आप देखिए कि यहाँ पे तो रहते हैं सौ व्यक्ति और यहाँ पे रहते हैं दो सौ व्यक्ति। तो ये तो क्या हो गया, वितरण हो गया कि सौ व्यक्ति यहाँ रहते हैं, दो सौ यहाँ रहते हैं, ये तो क्या हो गया, जनसंख्या वितरण हो गया, ठीक है ना। अब जहाँ पे वितरण ज़्यादा है वहीं पे घनत्व भी ज़्यादा निकलेगा। अब समझिए ये भी सौ किलोमीटर है और ये भी सौ किलो, सौ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है ना। इन दोनों का मतलब क्षेत्रफल का मतलब आप सबको पता है, ये सबका फैलाव मतलब पृथ्वी का फैलाव, ठीक है ना, इस यानी स्थान का फैलाव। तो ये देख लीजिए ये भी सौ वर्ग किलोमीटर आ गया और ये भी सौ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है ना। ये दोनों घर भी सौ वर्ग किलोमीटर में फैले हैं। घर मानो आप, देश मानो, कुछ भी आप मान सकते हो। तो यहाँ पे सौ व्यक्ति रहते हैं। तो इसका अगर अपन घनत्व निकालेंगे तो क्या आएगा, सबसे पहले जनसंख्या लिखेंगे तो सौ आ गई, और फिर कितने वर्ग किलोमीटर है तो उसका क्षेत्रफल लिखेंगे तो क्षेत्रफल लिख दिया। तो इसमें क्या आ गया, एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, एक व्यक्ति क्या हो गया प्रति वर्ग किलोमीटर। अब आप दूसरा देखिए, यहाँ पे जनसंख्या कितनी है तो जनसंख्या लिख दी, फिर क्षेत्रफल कितना है तो सौ है क्षेत्रफल, सौ लिख दिया, जीरो से जीरो हमने काट दिया। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो कहाँ पे जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है, तो यहाँ पे जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है इसके कंपेयर में। तो जहाँ वितरण ज़्यादा होगा वहीं जनसंख्या घनत्व भी ज़्यादा होगा। तो इन दोनों को प्रभावित करने वाले कारक भी सेम होते हैं। तो आप जब इन दोनों के कारक भी आपसे बोर्ड में पूछ लेता है तो जब आप कारक इनके तैयार करो, इनको प्रभावित करने वाले कारकों की आप सूची बनाओ, तो दोनों को सेम रखो, बस कुछ आंकड़े आपको अलग करने हैं। तो मैं इसकी भी ऊपर एक अच्छी सी वीडियो बना दूंगा क्योंकि ये भी बोर्ड एग्जाम में आता है। तो वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को आप दो तीन बार देखें ताकि आपको ये पक्की चीज़ें याद हो जाए।